आज हम बनाएंगे रसमलाई। मैं आपके साथ सारे tips and tricks share करूंगी जिससे आप बिल्कुल सॉफ्ट एंड स्पंजी रसमलाई बना के तैयार करेंगे। जी हाँ, आप इसे बिल्कुल ही मार्केट जैसा हलवाई स्टाइल घर पे बना सकते हैं। बस आपको सारे स्टेप्स परफेक्टली फॉलो करने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पतीले में लेंगे एक लीटर दूध, यानी कि चार कप दूध लिया है मैंने यहाँ। आपको गाय के दूध का इस्तेमाल करना है, भैंस के दूध का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना। अगर आप भैंस के दूध का इस्तेमाल करेंगे तो छीना सॉफ्ट नहीं बनेगा, इसीलिए गाय के दूध का ही इस्तेमाल करें। लगातार चलाते हुए पहला बॉईल आने दे, फिर फ्लेम को लो कर दे। ये देखिए पहला बॉईल आ चुका है, फ्लेम को लो कर दिया मैंने यहाँ। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच विनेगर, फिर इसे हम घुमाएंगे आधे मिनट तक। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप नींबू का इस्तेमाल करें। फिर हम एक और टेबलस्पून विनेगर डालेंगे। इसे भी अच्छे से घुमाएंगे जब तक छीना और पानी अलग नहीं हो जाता। फ्लेम को ऑफ नहीं करना, लो कर दे। ये देखिए छीना और पानी अलग हो चुका है, फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब एक बोल में छन्नी रख देंगे, एक सूती कपड़ा रख देंगे। अब इसमें डाल देंगे ये छीना और पानी। ध्यान रखिए इस स्टेप में क्योंकि ये काफ़ी गर्म है। चम्मच की मदद से सारा पानी निकाल लेंगे। अब ठंडे पानी से इसे धो देंगे। दो बार धोना है हमें। इससे क्या होगा, विनेगर का टेस्ट भी चला जाएगा और छीना ठंडा भी हो जाएगा क्योंकि ये काफ़ी गर्म है। तो इसे दो बार अच्छे से धो ले और पानी भी निकाल ले। फिर कपड़े को कुछ इस तरीके से बांध ले और प्रेस करते हुए एक्सेस वाटर हम निकाल लेंगे। ये देखिए काफ़ी पानी निकल रहा है। अब हम इसे टाइटली बांध के एक से दो घंटे के लिए कहीं लटका देंगे। अब एक पैन में लिया है मैंने एक लीटर दूध, उसमें डालेंगे एक चौथाई कप चीनी, थोड़ा सा इलायची पाउडर। अब इसमें डाल देंगे केसर वाला दूध। इसमें मैंने थोड़ा सा येलो कलर का Food कलर भी यूज़ किया है। अच्छे से मिला लेंगे और फ्लेम को रखेंगे मीडियम। इसे लगातार चलाते हुए गाढ़ा करना है। उससे पहले हम डाल देंगे Dry fruits. यहाँ मैंने बादाम, पिस्ता और काजू पीस के डाल दिए हैं। लगातार चलाते हुए इसे गाढ़ा करेंगे, यानी कि थ्री फोर्थ करना है हमें, सेवन फिफ्टी एम एल जितना। ये देखिए इतनी कंसिस्टेंसी रखनी है क्योंकि ठंडा होने के बाद और भी गाढ़ा होगा। फ्लेम को ऑफ कर देंगे। यहाँ हमारा छीना भी तैयार है। पुटली को खोल लेंगे और ये छीना बाहर निकाल लेंगे। एक प्लेट में ले ले पहले। अब सबसे पहले छीने को कुछ इस तरीके से क्रश करना है, यानी कि अच्छे से उसे तोड़ ले। फिर इसे हम मसल मसल के दस से बारह मिनट तक मलेंगे। इससे क्या होगा, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा और ऐसा कर करके एक डो रेडी होगा।
जब ये अच्छा सा सॉफ्ट होने लगे तब हम इसमें डालेंगे वन टेबलस्पून Maida. तो ये देखिए अच्छा सॉफ्ट हो गया है। पहले फैला दे, बीच में एक टेबलस्पून Maida डाल दे। अब इसे मिला के एक अच्छा सा डो रेडी कर लेंगे। ध्यान रखें Maida ज़्यादा नहीं डालना, एक टेबलस्पून ही डालना है, अदरवाइज़ आपके रसमलाई बहुत ही कड़क बनेगी। Maida क्या करता है, रसमलाई को होल्ड करके रखता है, यानी कि उसको फटने नहीं देता। तो ये देखिए अच्छा सा डो बन के रेडी है। अब छोटा सा टुकड़ा हम तोड़ लेंगे। सबसे पहले हल्के हाथों से एक बॉल जैसा बनाएंगे, फिर दोनों हाथों के बीच में रख के इसे हल्का सा प्रेस कर देंगे। ये देखिए इसमें बिल्कुल क्रैक नहीं आया है, ये बिल्कुल परफेक्ट बना है। इसी तरीके से हम बाकी रसमलाई के बॉल्स भी बना लेंगे। अगर आपके रसमलाई के बॉल्स में क्रैक्स आ रहे हैं तो आपको इसे और पाँच से छः मिनट मसल लेना है, जिससे ये और सॉफ्ट हो जाएगा। बस यही प्रोसीजर फॉलो करना है, बिल्कुल आसान है। बॉल बनाना है, हल्का सा प्रेस करना है। इसी तरीके से ये देखिए सारे रसमलाई के बॉल्स बन के रेडी हैं। इन्हें साइड में रख देंगे। अब एक कढ़ाई में लिया है मैंने आधा कप चीनी, साढ़े तीन कप इसमें डालेंगे पानी। यहाँ मुझे चीनी थोड़ी कम लग रही थी इसलिए मैंने एक चौथाई कप चीनी और डाल दी है। सबसे पहले चीनी को पिघलने देंगे, फ्लेम को रखेंगे मीडियम। अच्छे से इसे घुमा के पिघला ले। जैसे ही चीनी पिघल जाएगी फिर चाशनी में उबाल आने देंगे। अच्छे से जब चाशनी में उबाल आ जाएगा तब एक एक करके इसमें रसमलाई के बॉल्स डालते जाए। ध्यान रखें ये काफ़ी गर्म है, इसीलिए सावधानी से बॉल्स डालें। रसमलाई की सारी बॉल्स अच्छे से डालने के बाद फ्लेम को हाई कर लेंगे और इसे हमें कवर करके छः से सात मिनट तक पकाना है फुल फ्लेम पे, यानी कि हाई फ्लेम पे। तो इसे ढक देंगे और पका लेंगे सात मिनट तक। सात मिनट बाद फ्लेम को कर देंगे लो और इसे दस से बारह मिनट तक हमें लो फ्लेम पे खुला रख के पकाना है। तो In total हमें इसे बीस मिनट तक पकाना है और एंड में लास्ट में पाँच मिनट तक इसे फुल फ्लेम हाई फ्लेम पे पकाएंगे खुला रख के। और एंड में देखिए चेक कर लेते हैं, ये एकदम सॉफ्ट है, देखो बिल्कुल टूट भी नहीं रही है। तो फाइनली रसमलाई के बॉल्स पक चुके हैं। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आ जाए तब इसमें से चाशनी निकाल के एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे।
सभी में से हल्की सी चाशनी निकालनी है, इन्हें ज़्यादा प्रेस नहीं करना है वरना ये टूट सकते हैं। उसके बाद इसमें डाल देनी है मलाई। मलाई अगर ज़्यादा ठंडी हो गई है तो उसे नॉर्मल गर्म कर ले, फिर इसमें डालें और मलाई थोड़ी ज़्यादा ही डालें ताकि ये अच्छे से एब्जॉर्ब कर पाए। तो फाइनली ये हमारी रेडी है रसमलाई। इसे छः से सात घंटे तक नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे सेट होने के लिए रख दे। उसके बाद आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट है, स्पंजी है। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल भी ज़रूर दबाएं।